वेलकम टू कॉमर्स एक्सिस। कॉमर्स एक्सिस में आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग ऑडिटिंग की सेकिंड क्लास करने वाले हैं। जिन बच्चों ने फर्स्ट क्लास नहीं देखी। बेटा देख लो, देख लो, देख लो। आज हम लोग के लिए अग्सिक्ट के लिए और चप्टर नहीं है। आज हम आपको कुछ अक्वाइं की सब्सक्राइब का लोगे तो बहुत इंपॉर्टंट की सब्सक्राइब बताई थी। आपको वो चीज़ दियान में रखनी है और कैसे-कैसे पढ़ना है एक बच्चा उसे पूछ रहा था नीचे कमेंड में किसे स्ट्रेटीजी क्या है है बटेजी कोई टीचर आपको डिफाइंड नहीं कर जाता है स्ट्रेटीजी थोड़ी बड़ी चीज होती है यह चीज को सोचो आप समझो खुद कि मैं आपको बता दू कि आपको दो घंटे आप मैच्स पढ़ो ठीक है दो घंटे आप क्या पढ़ लो अपनी हिंदी पढ़ लो और आप कितना फिर कि अबस्त हमारा इंगलिश हो रहा था हां 11 घंटे होगए ठीक है लेकिन हो सकते है कि आपके हिंदी पहुझाद आप इस panel हr हाँ भाई है मेरा math strong है math में earthmatic में मुझे इतना इतना time लगीगा मैं एक घंटे में अपने एक मतर डेली का एक घंटा दूगा तो मेरा काम हो जाएगा जब कि मुझे हिंदी में अगर मेरी हिंदी week है तो मुझे इसमें 2-3 घंटे देने हैं ठीक है तो इसमें 2-3 घंटे दो अगर आपकी English अची है तो English में 1 अवर्स दो ठीक है आपको देखो कुल में लाकर पढ़ना क्या है वो चीज में आपको बता देता हूं कि आपको पढ़ना कैसे है ठीक है इसमें आपके 3 होते हैं जैसे मैं आपको सिलिवस न बताया था तो अकाउंट्स क्या होता है जनरली अपने लिए easy होती है accountancy के जो भी होते जनरली easy होता है तो इसमें थोड़ा सा कम टाइम दो ठीक है auditing auditing भी comparatively easy है किसे income tax से अभी हम लोग auditing पढ़ने क्योंकि तो इस पर थोड़ा कम ध्यान दो और जो हमारा पीछे जो हो चुका है मतलब जितना भी अपने लोगों ने पीछे complete करवा चुका है फिर भले वो accountancy हो auditing की कल वाली class हो questions practice करते रहो questions practice is a must कि मतलब जितनी देखो मैं आपको इतनी सार पर इसमें 67 classes तो दे चुका हो मतलब 100 के लगव questions मैं आपको करवा चुका हूँ इसमें अपनी lab classes के तुक तो आप लोग उसमें से देख सकते हो ठीक है फिर उसके बाद में कहीं पर भी net पर इतना content पड़ा हूँ ना पर इतना content पड़ा हूँ किसी भी बस यह सर्च करो income tax mcq questions ठीक है आपको जीरो लेवल से उठा करके मतलब बेसिक से उठके कि कौन से लियर में था 1961 का act है ठीक है फिर उसमें कि हमारा हुएफ क्या होता है individual के लिए क्या क्या वो करने पड़ते है resident कम बाना जाएगा उसमें सब कुछ चीजग cover हो जाती है ठीक है बट अभी क्या अभी क्योंकि हमने income tax नहीं पड़ा तो इसलिए बच्चों को नहीं भी आता होगा तो आपको करना क्या है आपको सिर्फ अभी accounts के questions उठाने है ठीक है topic wise उठाओ general entries के questions उठाओ ठीक है और फिर उसके बर में BRS के questions उठ जो भी कुछ में आपको topics पढ़ा सको है rectification of errors हो गया अगर mcq नहीं भी मिलते mcq नहीं भी मिलते कोई आपके आपके आसे पुरानी किताब पढ़ी हुई है उसमें से जाके general entries उठाना स्टार्ट कर दो rectification of errors स्टार्ट कर दो लेकिन करो ठीक है लेकिन करो ठीक है यही इसका वीडियो नहीं बनाई है जिसे मैं आपको बताओ कि भाई है इस तरीके से पढ़ो उस तरीके से पढ़ो जैसे भी आपको comfortable लगे जिस टाइम पर पढ़ना है उस टाइम पर पढ़ो लेकिन क्या करो पढ़ो ठीक है अपने साब से खुछ strategy create करो तो कल मैंने कुछ आपसे questions प कर सकते हैं ठीक है 10% शियर वाला वो था ठीक है C.A.G. Comptroller and Auditor General of India ठीक है C.A.G. C.A.G. ठीक है ठीक है एक विने कुमार ने भी आंसर लिखा था ठीक है इतना बड़ा आंसर लिखा था कि मेरे उसमाई नहीं रहा था तो मैंने आपका अंसर नहीं लगाया बट आपका अंसर कि मतलब कि C.A.G. का नाम बताओ तो इसमें करेंट अफेर्स नहीं आने वाला आप देखो होता क्या है कि हमारी दो चीज़े होती न आपको कि एक तो होगी आपकी पोस्ट ठीक है C.A.G. का है अब उस पे जो नोट पे जो है वो साइन कौन करता है आर भी आ का गवर्णर कह तो क्यों कि गवर्णर अपॉइंटेड है इसलिए करता है ठीक है इस चीज़ को समझे ना तो गरीशन्द मुर्मू बेटा मैंने नहीं पूछा तो मैंने C.A.G. पूछा होता ठीक है इस चीज़े नहीं होता जब गवर्मेंट ऑफ इंडिया जो देनो C.A.G. को कम्ट्रोर मैं दे रखा है ओडिटिंग के बारे में तो वो चीज़ पढ़ेंगे तो गया है होड़ा फारुकी ने सेकेंड नंबर सेकेंड नो अच्छा टू का आपने नो दे रखा है ठीक है अंसर अधा ओडिटर अपॉंटेट अंडर निर्मा देव ने सही अंसर दिया है इसके लिए बिना कुछ बताए गए है कि आपको सेंडर गोर्मेट से कब परमीशन लेनी है मतलब प्रिवेस अप्रूवल कब लेना है और कब नहीं लेना तो जह हम पढ़ेंगे आगे तब आपको बता दूँग इस तही बात है ठीक है तो फिर क्या है नो परसल फूई पार्टनर वागुई जन इंप्लॉइमेंट और ओफिसर और इंप्लॉई ठीक है चैन नॉट भी ऑडिटर ठीक है सी एजी क्या करता है नियंतरक एवा महालेखा परिशक ठीक है जो भारत सरकार तथा सभी राज्य सरकार स्वामित वाली कंपशिश्चर करता है ठीक है ठीक इस्टेट गोर्मेंट की भी हो सकती है एन ओडिटर कैन बी रिमूट भार पासिंग स्पेशल रिजूलिशन अपर ठीक है नो दा परसन है तैन परसंट शेर कंपनी कैन नॉट बेटर ठीक है वेटर ठीक है बहुत यहाद अच्छा जी आंसर दिये ऑडिटिंग नहीं उसका यह है कि एक एक आपका की यृक्षिं की तरफ हगे तरफ ब fourS ईकल कमनान टीभिऩ कट उसकी तरफ अपको धिरशलत है कि तो इंपॉर्टेस. इंपोर्यंट चैपॉपिक हो जाताह थो क्या हमको इंपोर्यंट टॉपिक को थोड़े ज्यादा नहीं पढ़ना चाहिं ह बिलकुल पढ़ना चीज़ है, बिलकुल पढ़ना चीज़ है, पर हम लोग पढ़ेंगे कैसे, इसके पीछे मतलब थोड़ा बड़ा है यह रटापरेट, ठीक है, ताइपस ओफ ओड़ेट, आज ही ग्लास बहुत जादा बड़ी नहीं होगी, ताइपस ओफ ओड़ेट में ब कहानी आज की नहीं सुनाओंगा, क्योंकि इसके कहानी इतनी जाद सुनाते हो, आप तो मतलब कहानी वाज हो गया, पच्छतन तरन लिख देना, audit of proprietorship, ठीक है, based on ownership, सबसे पहले अगर हम बात करें किस पे ownership के basis पे, तो audit of proprietorship, ठीक है, बड़े-बडे से आ जाएंगे, लेंध मतलब इसको sole proprietorship भी कहते हैं कई बर, है ना, एकी person मतलब जैसे आपके दुकान वाला हो गया, ready वाले हो गया, है ना, जैसे टिक्की की दुकान है, अभी अभी कानपूर की एक नई रिपोर्ट आई थी, याद होगी आप लोग को, जिसमां बोला था कि कानपूर में, जो टि टिक्की नहीं बेखते हैं, टिक्की बेखने वाले लगए लगए साड़े तीन सो लोग महां पे कितना उनकी इंकम करोड में, मतलब कि वो करोड़ पती हैं, ठीक है, तो क्या मिलेगा यूपी PCL में अकाउंटेंट बनके क्यों ना, खेले टिक्की का ठेला, अपने-अपने सब बात होती है, जो उसका स्वाद है, तो मैं ये चीज बता रहता है, हाँ आपको, कि सोर प्रोप्राइटरिशिप जो होती है, वो हमेंसे कोई छोटी ऐसा जरूरी नहीं है, कि छोटी ही फां हो, वो बड़ी-बड़ी भी हो सकती है, ठीक है, तो उनको भी auditing किया, जो रह में consent नहीं करना, उसकी किसी फर्ची obligation नहीं है, तो जब वो चाहेगा कि हाँ भी है, मुझे auditing करवा लेनी चाहिए, तो वो करवाएगा, जब सोचता है auditing नहीं करवानी, तो नहीं करवाएगा, sole trader will decide about the scope of audit and appointment of auditor, यह अपनी मर्जी से ही appointment के, मतलब auditor को अपनी मर्जी से ही appointment करेगा, और अपने आप ही उसको ठीक है भी है, तो मेरा auditor बन जा, ठीक है, the auditing work will depend upon the agreement of audit and specific instructions given by the proprietor, इस वाले case में देखो, proprietorship में जो auditor जो है, वो कोई एक independent person की तरह काम नहीं कर रहा, auditing जो होगी, वो किसके पर depend करेगी, देखो, इसमें लिखा हुआ है, auditing work will depend on the agreement of audit, ठीक है, auditor को यार, ठीक है भी हा, नहीं करना, ठीक है, नहीं करूँगा, लेखिन मुझे पैसे देदेना, ठीक है, proprietorship बोलेगा, कि मेरे पास तो करोडों में संपती है, जितनी लेनी है, लेदेगा, ठीक है, तो इस तरीके से होता है, audit of proprietorship का, तो आपके इसमें लिखनी क्या थी, audit of proprietorship लिखो, फिर यहां पर लिखो, सिफ याली लाई, ठीक है, the owner himself, यहां से लिखेंगे, यहां से मालिक खुद के खातों के audit करने का निड़ाय लेता है, ठीक है, प्रोपरेटर्शिप के audit में, फिर हमार आता audit of partnership, अब देखो, audit of partnership की बात क्या क्या था है, सर, इन पर company sect लागों क्यों नहीं होता, सर, इन पर company sect लागों क्यों नहीं होता, यह बच्चे मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है, बताओ, आज की class खत्म होगे नहीं तो पताना, ठीक है, audit of partnership, तो partnership की audit क्या होता है, to avoid any misunderstanding and doubt, partnership audits their accounts, ठीक है, partners, मतलब अपने अपसे account को audit करवाते हैं, partnerships deed on mutual agreement between the partners में provide for audit and financial statements, यह चीज़ बोल रहा है थे, यह हमारा profit sharing ratio होगा, यह इस तरीके से काम करेंगा, यह salary पर काम करेंगा, यह capital पे interest लगते तो यह लगेगा, partnership deed में लिखी जाएंगे यह सारी चीज़, ठीक है, तो क्या कहता है, कि जब हमारी कोई भी जो deed जो बनी हुई है, partnership की, उसके according ही, मता कि दौनों को mutual agreement होना चाहिए, जब deed लिख दिया तो mutual agreement ही है, ठीक है, तो उसके according ही हम लोग audit करवा सकते हो, financial statements को बना सकते हैं, ठीक है, तो इस चीज़ को no down कर लेना, auditor is appointed by the mutual consent of all the partners, ठीक है, auditor जो होगा, वो कैसे दौनों के mutual consent से, ठीक है, mutual consent से, दो, तीन, चार जितने भी हैं, उनकी mutual consent से ही होगा, rights, duties and liabilities of auditor are defined in the mutual agreement and can be modified by partners, ठीक है, तो ये भी तेखो, बिलकुप proprietor की तरह ही है, कि partners जो चाहेंगे, auditor को वही करना पड़ेगा, ठीक है, उसके पूरी-पूरी rights, duties, liabilities, कौन decide करेगा, उसके जो partners जो है, वो बच्चे नीचे देख लेना, आपको कहां से लेगना, भागीदारों के बीच आपसी समझोते में परिभासित होते हैं, और भागीदारों द्वारा संसुदित किये जा सकते हैं, एक इसली line को और लिख देना, ठीक है, ये early line लिखोगे न, तो ये early line और लिख देना, can be modified by the partners, अपने notes बनाओ, PDF के चकर में मत रहा करो, यार, PDF में क्या है, PDF अपने notes जब पढ़के जाओगे न, तभी selection पापा होगे, ठीक है, PDF में तो मैं अपने हिसाब से पूरी-पूरी theory डाल दूँग, उसमें कितना-कितना पढ़ोगे, आपको एक बार चीज हमें आजा है, फिर पूरा-पूरा सब कुछ मिल जाएगा, जो कुछ में आपको बचा रहा है, ठीक है, PDF के चिकर मत रहा हो, यहां से समझो, और उसके अपने notes बनाओ लग से, अब आता है, audit of companies, जो की है important, जो की mainly हमको पढ़ना की, ठीक है, audit of companies, proprietorship नहीं पढ़नी, partnership नहीं पढ़नी, और cooperative houses न audit of accounts of companies in India is compulsory, ठीक है, क्या कहता है, audit of accounts of companies in India is compulsory, नोड़ाण कर लो, Chartered Accountant, who is professionally qualified, is required for the audit of accounts of a company, कोई एक CA, ठीक है, जिसका हम लोग क्या कहते है, आपने में से बहुसा लोग CA भी कर रहे हैं, नीचे कमेंट किये ठीक है, हम CA कर रहे हैं, तो ठीक है, आप में से जितने ही बचे CA कर रहे हैं, जो आप लोग CA बन जाओगे, तो आप लोग companies की auditing कर करने स्टार्ट किया, ठीक है, from a qualified accountant, या देखना, from a qualified accountant, पहले भी होती होगी accounting, वो auditing, लेकिन पहले में तो उसके कुछ criteria नहीं बनाए गए थे, पहले जमाने में जैसे मुनीम, क्या कहते थे, नहीं, मुनीम कहते थे, तो मुनीम जो कहते थे, तो वो accountant दुगा करते थे, वो यह चीज में यह चीज बस note down कर लो, ठीक है, यहां से लेगा, यहां तक, फिर बाकी हम लोग इसमें 2013 वाले में एक चीज जो पढ़ेंगे, तो वो मैं आपको बताता थे, audit of trust, ठीक है, audit of trust, trust क्या होता है, कि मतलब किसी ने पैसा लगाया, और फिर उसके अंदर पैसा चल र trust, trust के लाबारतियों को trust के खातों तक पहुंच और ग्यान नहीं हो सकता है, ठीक है, the trustees are appointed to manage, कौन trustees को अपट के जाता है, किसके लिए manage करने के लिए, and look after the property and business of the trust, accounts, ठीक है, accounts of the trust are maintained as per the conditions and terms of the trust deed, ठीक है, trust की जो डीर जो बनेगी, accounts उसके according ही maintained होंगे, ठीक है, फिर दा, income of the trust is distributed to the beneficiaries, ठीक है, जो income अगर कोई भी होती है, generally तो trust को कैसे income के लिए नहीं बनाया जाता, but अगर कोई भी income होती है, तो किसमें distribute होती है, beneficiaries में, there are more chances of frauds and misappropriation of incomes, जादे तर जो fraud होते हैं, वो ये trust में होंगे, है न, कभी भी case भी पढ़ोगे, तो जादे तक fraud किसमें होगे, या तो trust में हो जाते हैं, या फिर किसमें हो जाते हैं, cooperative houses में हो जाते हैं, ठीक है, फिर cooperative bank हो सकते हैं, अभी तो cooperative bank से कितना ज़ा चल रहा है, अभी एक पोई था, Punjab महराश्टा cooperative bank, ठीक है, PMC, जिसको, मतलब, case भी हो था, PMC, हरताल वगरा कि गहीं, ठीक है, चलो, अभी तो यह लिक लास करते हैं, फिर लास्ट में एक चीज पताऊंगा, पूछूँगा बदा आप लोग उसे, तो इस वाल में यह कहता है कि, तो पूब्लिक ट्रस्ट एक्ट की अकॉडिक क्या कहता है कि, कि कमपल्सरी ओडिट करवाना है, किस से वो भी एक क्वालिफाइड ओडिटर से, अच्छो पूपर कर ले ना, और एक चीज यह भी नोट आउन कर ले न, पूब्लिक ट्रस्ट से लिखरके, ठीक है? तो पूब्लिक ट्रस्ट से लिखरके, क्वालिफाइड ओडिटर से, तो हिंदी वाले बच्छे खाहन से नोट कर लेंगे? एक तो कर लेंगे, trust के खातों कर रखा का Trust deed एक चर्त्तों के अनुशार किया जाता है Trust deed के साथ-खाथ Public trust Act के दौरह भी प्राबधान करता है तो इन चीजों को note down कर ले यहां से उठाना और यहां थो अब मैंने चलो कर दिया हूँ आप लोग video को post करके todo कर सकते हैं नोट डाउन करना, नोट डाउन जरूर करना, नोट अपने जरूर बनाएं, अब हमारा आता है, कॉपरेटिव सोसाइटी, कॉपरेटिव सोसाइटी सेक्ट 1912, इसका मैंना कोशन आप से पूछा था और आप लोगों ने इसा आंसर भी सही दिया, सभी बच्चों ने, तो बि इसको हैड, यह किसके द्वारा किया जाता है, इसके लिए separate department बनाए गया है, किसके द्वारा, Government of India के द्वारा, जो कि हमारी भारा सरकार है, ठीके, known as Accounts and Audit Department, कौन से department पर यह है, Accounts and Audit Department, this department is headed by the Comptroller and Auditor General of India, CAG, ठीके, CAG के द्वारा किया जाता है, इसको हैड किया जाता है इस department works only for the government offices and departments, ठीके, इसको government offices and departments के लिए काम किया जाता है, but, but क्या कहता है, इस departments cannot undertake audit of non-government concerns, it is working strictly according to the government rules and regulations, ठीके, इसको किसी भी तरीके से audit नहीं किया जा सकता है, कैसे government concerns, मतलब जिसमें non-government concerns है, but एक चीज है, इसमें सुनो मेरी बार, कि अगर Government of India चाहे, अगर Government of India चाहे तो एक special power दे सकती है कि इसको CAG को, कि आप, मतलब की, जैसे की, चलो एक आपको case बताता हूँ, मैं, एक Unitec Infra है, ठीके, Unitec Infrastructure है, तो क्या हुआ कि इस company में, मतलब घपले बाजी हुई, यही गुड़गाओं होगरा में, इसके बहुत सार टावर है, तो पहले में जिस company में job करता था, तो उसमें भी इसका, वो मतलब इसकी के टावर में थी, ठीके, तो Unitec Tower था हो, राजी हुई चली, फिर case हुआ, ठीके, यहां पर समझाता हूँ, तो Unitec Infrastructure है, तो Supreme Court में इसका case चला, ठीक है, Supreme Court ने इसके जितने भी owners थे, Board of Directors थे, सब को ठागे किस में डाल दिया, जेल में डाल दिया, उसमें का Supreme Court ने गा, तुम इतना बड़े घपले वाज है, तुम जाओ, जेल में जाओ, ठीक है, क्योंकि कंपनी के अपने से एक separate legal entity होती है, Board of Director होगरा से, ठीक है, यह तो इसका दिमाग है न, दिमाग को निकाल के fake दिया, अब Unitec Infrastructure का क्या होगा, क्योंकि इसकी इतनी ज़्यादा buildings बनी हुई है, इतना बड़ा इसका, मताँ इतनी ज़ जाओ, जब भारत सरकार इसको चलाएगी, तो जब इसकी auditing करवाएगी, तो इसकी CAG के द्वारा करवाएगी, ठीक है, तो यह इसकी CAG के द्वारा करवाएगी, ठीक है, तो यह इसकी special permission देगी, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, देखो CAG को कोई मतादा अपनी तरफ से appoint नहीं कर सकता, अगर UNITEC infrastructure मतलब चाहती पहले, जब इसकी board of directors थे, कि हम लोग CAG से क्या करवाएगी, अपने company को auditing करवाएगी, तो वो नहीं कर सकता, लेकिन, अगर भारत सरकार चाहे, government of India चाहे, तो वो करवा सकती है, ठीक है, तो इस सीच को ध्यान में रखना, चले आगे अब आता है हमारा based on time, उपर हाल हमने क्या देखा था, ownership, अब आता हमारा क्या based on time, तो based on time में क्या होता है, को interim audit होता है, interim audit का मतलब होता है, when the audit is conducted between two annual audits, ठीक है, ये question आया भी था, previous year में, तो मैं आपको बताया भी था, एक तरीके से याद करने का, interim audit हम लोग कैसे करते है कि मतलब ऐसे याद रखवाया था, मैंने आपको कि interim budget आता है, तो वो एक साल और दो साल के बीच में कभी interim budget आ जाता है, तो ये वही था, interim audit है, मतलब कि दो consecutive, मतलब कि financial year खतम होने से पहले, बीच में कभी आपने auditing करवा दी, तो हमारी interim auditing के लोग कहलाईगी, ठीक है, तो तो it may also be for the purpose of dealing with the interim figures of sales, ठीक है, इस चीच को याद मरें, तो interim audit हमारा क्या होता है, जा हम लोग कभी भी दो सालों की बीच में, उसको क्या करवाते है, audit करवाते है, तो पूरा नहीं लिखना है, इसमें बता दो आपको क्या क्या लिखना है, oh sorry, तो इसमें आपको यहां से ल प्रयान लिख दोगे न, समझ में आ जाएगा बाद में, हैना क्योंकि यह थो जागए यहां पर तो बाद में तो जगर नोटस पढ़ोगे थो नोटस पढ़ोगे, तो दो समया जाएगा, the continuous audit is conducted throughout the year, at the regular short intervals of a time, तो देखो क्या होता है कि आपका, मतलब 1st April से start होगे आपका तो यह आपका क्या क्या खिलाता है यह आपका continuous audit क्या खिलाता है ठीक है इतनी छीजी हो थी इस नाम से झाधा थाथ ना final audit a final audit जो आता है हमारा यह चीज़ इंपॉरेंट हो थी कि final audit means when the audit work is conducted after the close of the financial year यह जो होता है न हमारा यह जो होता है यह हमारा सबसे इंपोर्टन ओला ओड़ित होता है मतब कि जो हमारी financial statement जितनी भी आएंगी वो सब final audit पर ही क्यों मतब डपेंड करती है अब final audit is commonly understood to be an audit which is not commenced until after the end of the financial period and is then carried on until completed मतब कि जब तक साल खतम नहीं होगा तब तक आपकी final audit नहीं होगी लेकिन यह जब तक final audit पूरी नहीं हो जाती तब तक ठीक है इस इस को ध्यान में रखो गया balance sheet audit अब हमारी यादि balance sheet audit यह कुछ ज्यादा important है लेकिन तब भी पढ़ाएंगे तो क्या कहता है balance sheet audit relates to the verification of various items of balance sheets such as assets, liabilities, reserves and surplus provisions and P&L account ठीक है procedure under this audit is to follow backward process क्योंकि आप लोग इस साल से पीछे की तरफ जाओगे first the item is located in the balance sheet पहले आपको यहाँ पर balance sheet में आइटम को देखना है then it is located in original record and then the purpose of verification फिर हम लोग उसके laser देखेंगे, journals देखेंगे फिर उसके vouchers को देखेंगे तो पीछे पीछे चलते जाएंगे तो इस तरीके से जो अपने normal auditing होती हो balance sheet auditing ही एक तरीके से है अब आता है हमारा based on objectives पहला ने ownership पढ़ा, फिर timing पढ़ा अब हम लोग पढ़ेंगे based on objectives कि मता हमारे auditing के objects क्या है उसके basis पे जो भी कुछ हमारी क्या बनेगी auditing होगी वो उस पर हमको देखना है internal audit होती है internal audit क्या कहती है पूरा का पूरा नहीं पढ़ना आपको आपको क्या चिद्धार में लोगी it is a type of control which functions of measuring and evaluating the effectiveness of other types of control ठीक है it deals primarily with the accounting and financial matters but it may also properly deal with the matters of operating natures ठीक है it implies the audit of accounts by the staff of the business ठीक है मतले कि आपकी internal auditing कहती हो जानती हो ना भाई आपने जिस auditor को या जिस accountant को हायर किया हुआ है वो क्या कर आपकी auditing को कर दाए तो यह हमारी internal audit हो जाथी external audit क्या होती है जो आप बहार से साल के end पर क्या करते है appoint करते हैं किसी auditor को या फिर किसी company को जो क्या है auditing के लिए बनी हुई है ठीक है फिर आती है हमारी cost audit तो cost audit का मतलब क्या होता है कि verification of the correctness of the cost accounts ठीक है cost audit हमारी इसलिए हो देगी ठीक हम लोग अपने cost accounts को क्या करते है verify करने के लिए क्या बनाते है अपनी audit करते हैं ठीक है तो यह चीज आपना पढ़ी हो गया cost auditing costing जब पढ़ते हैं तो उस समय पढ़ाते हैं ठीक है cost audit is the detailed checking of the costing system ठीक है techniques accounts to verify correct it as to ensure adherence and the objectives of the cost account ठीक है तो देखो cost audit का मंदब क्या होता है कि आपके जितनी भी cost अगरा खर्च हो दिए कि हाँ वो सही way में जा भी रही है नहीं जा रही है ठीक है इन सब चीज़ों किसमे cost audit में देखने है जितनी पीची येलो करके उसको ध्यान में रखना अब क्या आता हमार फोर्थ फोर्थ से पहले थ्री आना था तो पहले थ्री वाला देख लेता है secretarial audit secretarial audit is concerned with the verification compliance by the company of various provisions of company sect and the other relevant laws secretarial audit reports whether books are maintained as per company sect 2013 ठीक है इस इसको note down कर लोगा secretarial audit का मतलब क्या होता ये इसलिए करवाई जाती है कि मतलब आप जितने भी हमारे company sect अभी जैसे 2013 वाला है ठीक है पहले 1956 था तो क्या आप हमारे 2013 का जो company sect है उसके according काम कर रहे हो या नहीं कर रहे है books को वैसे maintain किया गया है या नहीं किया गया है ठीक है तो ये सब चीजों के लिए हमको क्या secretarial audit करवाना पहते है अब आती है हमारे independent audit हम जितनी भी अपनी बात करते रहते हैं auditing की ये auditing का वो यहां से आएगा वहां से आएगा ऐसे appoint होगा वो सारे के सारे हमारे independent audit होते हैं ये कल में आपको समझाया भी था ठीक है तो जो हमारा independent जो ओनर जो है उसका काम क्या है कल मैंने आपको पूरे कहानी समझायी थी एक loan वाली ठीक है वो भी इसी तरीके से ही है कि bank का interest तो लाइक कर रहा है हमारे उसमें और company में क्योंकि वो हमको loan देगा बट क्या उसको पूरी तरीके से knowledge है नहीं है तो ठीक है तो एक तरीके से safeguard हमारा करता है कौन? independent auditor मतलब independent audit अगर हम करवा रहे है तो इसका मतलब यह है कि कही न कही हम लोग अपनी value को true and fair दिखा रहे है अगर इस वाले case में अगर इस वाले case में हमारा auditor जो है अगर उसको मतलब कि अगर वो किसी भी तरीके की financial statements गड़बड़ी पाई जाती है fraud होता है तो auditor जो होता है वो भी jail में जाता है criminal and civil liabilities होती है auditor की define की गई है मैं आपको बताया था कल मैं आपको cases भी पढ़ाया थे कुछ पहले bloodhound वाला case पढ़ाया था दीरे दीरे करके किस तरीके से उसकी liabilities बनाई गई है auditor की हम भी तो क्या था independent audit के आड़ में बात बतानी थी कि क्या बताना था मुझे देखो कि अब इसमें लिखा हो थे कि parties who do not have knowledge of day-to-day operation अच्छा हां ये बताना था मुझे कि सहारा का एक case हुआ था हां सहारा का एक case हुआ था और एक और case हुआ था कौनसा सत्यम आप लोग शाद याद हो सत्यम 2008 का case हुआ था ठीक है तू मुझे इन दोनों में से बताओ कि कि किस वाले case में नीचे comment करके बताना ठीक पढ़ना कि इन मैसे किस वाले case में आडिटर जो था उसको भी जेल हुई थी ठीक है इन में से कौन साले case था जिसमें आडिटर को भी जेल हुई थी तौनों में से मुझे बताना वन इसको में दे रहो इसको टू दे रहो तो लीचे लिख देना शारा case या फिर सत्यम case ठीक है क्योंकि auditor की अपनी liabilities बनती है इंडिपेंडेंट हो भाई है आप गलत तरीके से रिपोर्ट के चापके दे रहो फिर आता है हमारा tax audit nowadays आजकल मतले एक tax audit आजकल तो बहुत कुछ आ गया है tax audit आ गया है क्योंकि income tax related साथ इसके में इसको डाल गया nowadays tax audit has become very important to ascertain the accuracy of tax related documents ठीक है tax audit mostly covers income returns, invoices, debit and credit notes, various current and fixed taxes, tax audit is an innovation of 21st century मतला अब यह भी आए है यह सारे के सारे tax audit है यह क्यों है आपको social audit अचा environment audit, social audit, management audit, HRM audit और जो मर्धी audit यार खड़ लो आप तो audit का मतलब क्या होता है कि उस चीच की जांच पड़ताल करना है ना fire safety audit होते हैं और आपको food safety audits होते हैं हर एक चीच की auditing हो सकती है तो यह tax की भी होती है tax audit ensures the validity and creditability of tax related documents ठीक है ठीक है इतनी चीच संज में आगी types of auditing संज में आगी क्योंकि यह types of auditing से question आते हैं तो तीन question आने की संभावना है आप से पुछ लेगा interim audit में कितनी बढ़ auditing होती है कब auditing होती है इन में से या फिर आपको देदेगा tax audit की ही मानों की definition देदी फिर आप से पूछा कि इन में से बताओ कि यह consular है हां तो उसले किसमें वहाँ पर गलत नहीं करना अगर आप से पूछ लिया कि whether the books are maintained as per company check 2013 is which type of auditing ठीक है तो आपको कौन से नहीं देनी उसमें secretarial audit देनी है उस टाइम पर गलत नहीं करके आना ठीक है independent auditor यह तो खहर पता है यह cost auditing हो गया internal auditing हो गया balance sheet based auditing हो गया final audit हो गया continuous हो गया interim हो गया government auditing हो गया ठीक है सब कुछ पढ़ा दिया अब इसमें कोई confusion है उपर वाले में नहीं अब हम लोग आ दे है appointment of an auditor कि यह auditor की appointment होती कैसे कि मदब उसके लिए क्या क्या चीज़े कही गई है तो कुछ इसकी qualifications बनाई गई है कुछ इसकी disqualifications बनाई गई है मदब दो तरी अगर वो एक chartered accountant है तब ही वो क्या बन सकता है एक auditor बन सकता है ठीक ही सब कोई पता होगी देखो आपके LLP कोई भी form कर सकता है ठीक है उसमें आपके accountants भी हो सकते हैं और non accountants भी हो सकते हैं ठीक है मतलब कुछ लोग CA भी हो सकते हैं कुछ लोग non CA भी हो सकते हैं लेकिन authority किसको sign करने की authority जो है वो सिफ़ों से CA वालों लोगों को यह question आ जाएगा कि LLP में authority किसको है अपने auditing की notes फाइनल उस पर sign करने की ठीक है तो उसमें आपको किसम लगाने चार्टेट अपांटेंस लगा करने हैं दो ही तरीके के qualifications दिये गए थे अलागि disqualification of an auditor बहुत बढ़ा दिया गया है क्योंकि qualification से जादा बड़ी disqualification an officer or employee of the company कोई भी ऐसा officer या employee जो company में काम कर रहा है वो नहीं appoint हो सकता आप person who is partner partner नहीं हो सकता employment या फिर उसका employee का relationship है किसी भी तरी किसे company के साथ में वो भी a point नहीं हो सकता आप person or a firm who whether directly or indirectly has business relationship with a company ठीक है कोई भी ऐसी firm कोई भी ऐसा person कोई भी ऐसी company जो company के साथ में क्या करती है directly या फिर indirectly business करती है ठीक है वो भी a point नहीं हो सकती और subsidiary of which such holding company और associate company और such nature is may be prescribed ठीक है अब person whose relative is a director ठीक है आपका मतब BOD में है और कोई मतब ऐसी position में है जिसमें आप क्या कर सकते हो influence कर सकते हो ठीक है अपनों किसको उस person को तो आप उस person को appoint नहीं कर सकते है ऐसा director ठीक हो भी disqualify हो जाएगा फिर हम से कहता person who is on full-time employment elsewhere or a person or a partner of a firm holding appointments as its auditor if such person or partner is at the date of such appointment or reappointment holding appointment as an auditor of more than 20 companies ठीक है आप more than 20 companies का क्या करते है और auditing का काम ले रखे हो उस आले case में भी वो person क्या होगा auditor नहीं appoint हो सकता अब person who is convicted by a court of an offense involving fraud and a period of 10 years has not been alleged from that of मतला क्या किया आप previous आले company में काम करते तो और आपको jail हो गई ठीक है जेल हो गई और jail आपको कब हुई 2001 में हुई और आपको 2020 में appointment करना है क्या उस company को auditor तो क्या auditor हो जाएगा बिलकुल हो जाएगा बेटा बिलकुल हो जाएगा लेकिन आपको jail कब हुई 2015 में है ना 2015 में आपको jail हुई और आप उसको 2020 में जब करना चाहोगे तो यह सीच में नहीं होगा चीक है अब आता हमारे remuneration of an auditor auditor को जो remuneration है उसको जो पैसे जो मिलने है वो कैसे मिलेंगे दिखो auditor जो होता है आपने supreme court का judge पढ़ा है कभी quality वागरा पढ़ी हो UPSA का exam देने वाले कुछ बच्चे ठीक है उन्होंने कभी पढ़ा हो क्या supreme court का judge ठीक है या फिर हमारे CAG कभी भी अगर यह appoint हो गए ना जो हमारे constitutional bodies को जो head जो हो दें कभी वो appoint हो जाते ना तो मतलब फिर government उसमें कुछ भी changes नहीं कर सकती है ठीक है ना उनको मतलब बरखास कर सकती है simple उसके लिए special majority लेगाने पड़ती है बहुत कुछ दिखाना पड़ता है इसलिए आपको पता होगा कि आज तक इंडिया में कोई भी आज तक इंडिया में एक भी supreme court को उसकी position से नहीं हटाया जा सका है क्यों कि भी उसकी पीछी मतलब इतने बड़े-बड़े rules बना रखे है कि मतलब government मर जाएगी government parliament में majority नहीं शो कर पाएगी कि हाँ यह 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 ऐसी है आप पढ़ते हैं अपने auditing पर आते हैं तो section 142 है लिख लेना ठीक है कोशे मैंने पूछा भी आपसे अपसे अगर कभी ऐसा होता है जौरत पढ़ती है तो वह चीज मतलब company को meeting होगर बुलानी पड़ेगी को कोई board of directors अपनी मर्जी से ही उसको changes नहीं कर सकते है तो वह सब कुछ पहले ही फिक्स होगा कि इसमें general meeting में और उसके बाद में अगर वह कोई भी expense वगरा करता है include the expenses if any incurred by the auditor in connection with the audit of the facility extended to him but does not include any remuneration paid to him by other services rendered by him तो इसले case में देखो क्या होता है कि company को auditor जो है ठीक है auditor जो है वो आपके यांपे एक लाख रुपे में मान गया बट अब उसको कि इदर भागना पड़ रहा है कभी आपकी इस वाली बुक को निकालने लिए जाना पड़ रहा है इस वाली ब्रांच में उस वाली ब्रांच ठीक है तो कल से auditing का पूरा-पूरा अब अपने का company set का पूरा-पूरा पड़ेंगे starting से आज मैंने आपको यह बता दिया types of auditing क्या होती है ठीक है बच्चे इसमें कोई भी question गलत नहीं कर गाएंगे types of auditing में आज मैंने आपको बता दिया तो सबसे पहले question आपके practice के लिए question बर फिलिंदा ब्रांच है is a systematic examination of the books and records or a business easy है auditing, watching, verification या फिछ checking ठीक है फिलिंदा ब्रांच पुस्तको और अभी लेको या वेविसाय की एक वेविसाय की एक वेविसाय परिक्षा है कल बहुत सारे बच्चे लाइव क्लास में नहीं आए क्यों नहीं आए बेटा पढ़ना नहीं है कल इतनी अच्छे से मैंने आपको practice session के लिए मैंने सोझे था आज बच्चे आएंगे बच्चे सुंदर सुंदर आज सुंदर आए बच्चे या एक auditor है एक auditor है एक मतलब कैसा होता है bloodhound bloodhound watchdog may both according to situation या फिन अन अब दीज कल ही प को बताया था ठीक है मैं देखूं को कितने उच्छे को याद है कि मैंने केश आपको बताया थे आप जितने विचे नोट करके रख रहे है when the audit of company accounts was made compulsory in India इंडिया में company accounts to compulsory कब किया गया ठीक है तो यह चीज़ भी मुझे आपको बतानी है 1894-1944-1947 यह फिए 1952 ठीक है बताओंगे ना गरत तो नहीं करोगे चलो ठीक है फिर कल अपनी class के साथ में मिलते हैं कल शाम को होगी कौंसी अपनी live class और सुबह के time पर आपकी auditing की class आईगी तो जितने ही बच्छे नए हैं आज पहली बारे जुड़े हैं वह हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक करें दूसरे चैनल को शेयर करें बताएं आप लोगों किस तरीके से free batch दे रहा है आपको कोई भी friends पगरा तैयारी करने है या फिर आपको कभी नीचे comment box में किसी दूसरे teacher class देखनी कर जाते हो फिर बोलता है कि हम paid batch नहीं करी सकते हैं हम इतने पै तो आप लोग उनको हमारी वीडियो का लिंक दे सकते हो कि हां भई इस तो अपने प्री वीडियो को साथ में बाकि थैंक यू सु मुच पर वाचिंग थैंक आफ देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत भःत धन्यवाद हमारे साथ में इसी तरीक से जुड़े रहें और देखते रहें ठीक है बाकि बाई बाई जय हिंद